हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस चैप्टर वाइज मैथ के सीरीज में, जो कि है परसेंटेज का। आज है पार्ट नंबर फाइव, जिसमें हमने पांच क्वेश्चन लिया है जो कि इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम्स के लिए, सुपर टेट, के बी एस, ट्रिपल एस बी और यूपी टेट के लिए। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन की। इससे पहले आपने अगर सारे पार्ट को नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से उसको देख सकते हैं और इसको कवर कर सकते हैं। चलिए देखते हैं आज। यदि किसी संख्या का बीस परसेंट एक सौ बीस हो तो उसी संख्या का एक सौ बीस क्या होगा। सबसे पहले हमको पता करनी होगी कि वह संख्या क्या है जिसका बीस परसेंट एक सौ बीस है। तो मान लेता हूँ संख्या ए है और ए का बीस परसेंट कितना है, एक सौ बीस है। ए का बीस परसेंट कितना है, एक सौ बीस है। किसके बराबर है, एक सौ बीस के बराबर है। तो यहाँ से जब हम ए निकालेंगे, ए बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, हो जाएगा एक सौ बीस और गुणे सौ बटा बीस, बीस से कम बीस, बीस से का एक सौ बीस, यानी कि ए बराबर कितना आ गया, ए बराबर आ गया छः सौ। छः गुणे सौ करेंगे छः सौ आ गया। अब इस छः सौ का एक सौ बीस परसेंट हमको निकालना है, तो छः सौ का एक सौ बीस परसेंट हमको निकालना है, ठीक है। तो जीरो से जीरो कट जाएगा, बारह छः बहत्तर, यानी कि बहत्तर और एक जीरो ये बढ़ जाएगा सात सौ बीस, यानी कि जिस संख्या का बीस परसेंट एक सौ बीस है उसी संख्या का एक सौ बीस परसेंट सात सौ बीस होगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है। एक बार दोबारा देखिए, किसी संख्या का बीस परसेंट, मान लिया हमने संख्या ए है, उसका बीस परसेंट कितना, एक सौ बीस है। अब जब हम ए निकालेंगे यहाँ से छः सौ आ जाएगा, तो छः सौ का एक सौ बीस परसेंट हम आसानी से निकाल सकते हैं, जो कि होगा सात सौ बीस। ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक आयत की लंबाई में पच्चीस परसेंट की वृद्धि होती है, उसकी चौड़ाई कितने प्रतिशत घटा दी जाए ताकि उसका क्षेत्रफल एक समान बना रहे। आयत की लंबाई में वृद्धि कितने की हो रही है, बीस परसेंट की हो रही है। अब क्षेत्रफल में प्रतिशत कमी कितने की जाए जिससे कि आयत का क्षेत्रफल एक समान बना रहे। आइए देखते हैं। तो प्रतिशत कमी बराबर कितना, कमी कितने की हो रही है, पच्चीस परसेंट की कमी हो रही है। यहाँ पे मैं बीस गलती से नहीं किया, पच्चीस है। इसको क्या लिखेंगे, पच्चीस बटे नीचे सौ लिखेंगे और जितने की वृद्धि हो रही है उतना इसमें जोड़ देंगे, यानी कि पच्चीस और गुणा सौ कर देंगे। तो यह कितना निकल के आ जाएगा, यह निकल के आएगा पच्चीस और बटे एक सौ पच्चीस और गुणे सौ। पच्चीस से काटेंगे, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस होता है और पच्चीस चौका सौ होता है। पाँच एकम पाँच और पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच में जब चार से गुणा करेंगे तो आएगा बीस प्रतिशत, ठीक है। तो जब उसकी चौड़ाई बीस प्रतिशत घटा देंगे तो जो उसका क्षेत्रफल होगा उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, जितना क्षेत्रफल था उतना ही क्षेत्रफल रहेगा, इसलिए ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।
एक परीक्षा में चौरानवे परसेंट छात्र उत्तीर्ण हुए और तैंतीस छात्र विफल यानी कि फेल हुए। परीक्षा में कुल कितने छात्र सम्मिलित हुए ये आपको बताना है। तो टोटल सौ परसेंट छात्र थे, उसमें से चौरानवे परसेंट क्या हैं, पास हैं। तो फेल कितने हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे छः परसेंट। ये क्या है, ये फेल वाले हैं। इसकी संख्या हमको दी हुई है, यानी कि छः परसेंट का मान कितना दिया है, ये तैंतीस दिया है। हमको सौ परसेंट का मान बताना है, सौ परसेंट का मान हमको बताना है। तो बता देंगे नहीं तो आसानी से बता लेंगे। तो क्या करेंगे, हो जाएगा सौ गुणे छः और बटे तैंतीस, इसको काटेंगे, तीन दूनी छः होता है, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, सॉरी कुछ गड़बड़ हो गया यहाँ पे, ये गुणे तैंतीस होगा, सौ गुणे तैंतीस बटे छः हो जाएगा। तो तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन कट जाएगा, दो एकम दो, दो पच्चीस दस, जीरो, पचास में कटेगा। पचास गुणे ग्यारह करेंगे तो कितना आ जाएगा, पचास गुणे ग्यारह, पाँच सौ पचासी, ग्यारह पच्चीस पचपन, ये निकल के आएगा पाँच सौ पचास। यानी कि टोटल जो छात्र थे वो थे पाँच सौ पचास। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये मज़ेदार क्वेश्चन है। यदि किसी ठोस घन की प्रत्येक भुजा में एक सौ पचास परसेंट की वृद्धि की जाए तो इसके क्षेत्रफल में हुई प्रतिशत वृद्धि क्या है। घन की भुजा में ए परसेंट की वृद्धि मान लेते हैं की जाती है तो उसकी पृष्ठ क्षेत्रफल में हुई वृद्धि प्रतिशत वृद्धि क्या होगा, आइए इसको देखते हैं। तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, इसके लिए प्रतिशत वृद्धि बराबर क्या हो जाता है, ये हो जाएगा टू ए प्लस में ए स्क्वायर अपान हंड्रेड परसेंट। इस पर रखेंगे तो आपका निकल के सवाल आ जाएगा। तो आइए देखते हैं, दो रख देंगे, दो गुणी ए का मान कितना है, ए बराबर दिया है एक सौ पचास प्रतिशत है, तो इसको लिखेंगे एक सौ पचास प्लस एक सौ पचास गुणी एक सौ पचास बटे सौ कर देंगे। ये लास्ट में यहाँ पे ऐसे प्रतिशत लगा देंगे। दो जीरो नीचे है और दो जीरो ऊपर कट जाएगा। तो यहाँ से कितना आएगा, दो में एक सौ पचास से गुणा करेंगे तो हो जाएगा तीन सौ प्लस पंद्रह में पंद्रह से गुणा करेंगे आएगा दो सौ पच्चीस। इन दोनों को जोड़ेंगे तो आएगा तीन दो पाँच, पाँच सौ पच्चीस, यानी कि पाँच सौ पच्चीस परसेंट की क्या होगी, उसमें वृद्धि होगी, प्रतिशत वृद्धि। फिर से देखिए, यदि किसी ठोस घन की प्रत्येक भुजा एक सौ पचास परसेंट बढ़ा दी जाती है तो इसके क्षेत्रफल में जो प्रतिशत वृद्धि होगी उसको हमने निकाला, तो प्रतिशत वृद्धि बराबर two A plus A square upon hundred करेंगे, दो रखेंगे, ए का मान हमने एक सौ पचास रखा, प्लस एक सौ पचास गुणे एक सौ पचास बटे सौ किया, क्योंकि यहाँ पर ए स्क्वायर था, ठीक है, इसको काटा तो तीन सौ इधर से डेढ़ सौ गुणे तीन दो तीन सौ हो जाएगा, प्लस पंद्रह में पंद्रह से गुणा करेंगे आएगा दो सौ पच्चीस, इन दोनों को जोड़ेंगे आएगा पाँच सौ पच्चीस परसेंट।
तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, तो उसके क्षेत्रफल में 525% की वृद्धि होगी। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। एक विद्यालय की छात्र संख्या 100 है, वहाँ 10% वार्षिक दर से छात्र संख्या में वृद्धि हो रही है। दो वर्ष बाद वहाँ छात्र संख्या कितनी होगी? कोई विद्यालय है उसमें जो है छात्रों की संख्या 100 है, प्रत्येक वर्ष 10% छात्र बढ़ जाते हैं, यानी कि प्रत्येक वर्ष क्या होते हैं, 10% छात्र बढ़ जाते हैं। इस कंडीशन में क्या है कि दो वर्ष बाद वहाँ की जनसंख्या क्या हो जाएगी, इसको आइए दो तरह से इसको लगा सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं 100 गुणे अपने आप में संख्या 100% थी, 10% बढ़ा तो 110 हो गया, पहले वर्ष का ये बटे 100। दूसरे वर्ष भी 110 हो जाएगा बटे 100, ठीक है। इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका सवाल जवाब आ जाएगा। दो जीरो यहाँ से कट जाएगा, एक जीरो दो जीरो, दो जीरो नीचे, ग्यारह गुणे ग्यारह करेंगे आएगा एक सौ इक्कीस, यानी कि दो वर्ष बाद जो वहाँ की जनसंख्या होगी वो होगी 121। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। इसको एक तरह से और लगा सकते हैं, जैसे 10% दिया है ना, 10%, इसको दस बटे सौ लिखेंगे, ठीक है, दस बटे सौ, एक जीरो दो जीरो, क्या है, पहले 10 था जनसंख्या, अब हो रहा है 11, ठीक है, दूस-, दूसरे वर्ष 10 था, अब हो गया 11। इसी को कैलकुलेट कर लीजिए, दस गुणे दस सौ, ग्यारह गुणे ग्यारह एक सौ इक्कीस, तो यहाँ की जनसंख्या दो साल के बाद कितनी आ जाएगी, 121। वृद्धि कितनी हो रही है, 21 की वृद्धि हो रही है, यहाँ से भी ये निकल जा रहा है। तो चलिए हम उम्मीद करते हैं कि आपको सेशन पसंद आएगा। सेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए। तो चलिए मिलते हैं शाम को, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। धन्यवाद।